गाजर का हलवा खाने के फ़ायदे। इस वीडियो में आपको हम बताएंगे यदि आप गाजर का हलवा बनाकर खाते हैं तो क्या क्या आपको फ़ायदे मिलेगा। अगर आपको भी गाजर का हलवा पसंद है तो आपको जानकर खुशी होगी कि यह आपकी सेहत को नुकसान नहीं बल्कि कई फायदे पहुंचाता है। आज हम आपको बता रहे हैं गाजर का हलवा खाने के क्या फ़ायदे होते हैं। विटामिन से भरपूर होता है गाजर। गाजर के हलवे के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत जाहिर तौर पर गाजर की ही होती है। गाजर विटामिन ए, सी और के से भरी होती है। साथ ही इसमें फाइबर भी होता है जो पाचन के लिए लाभदायक, मेटाबॉलिज्म को मजबूती और आंत के स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है। गाजर में पाए जाने वाले पोषक तत्व आँखों की रोशनी को बेहतर बनाते हैं, कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम रखते हैं और दिल की सेहत का भी ख्याल रखते हैं। डायबिटीज़ के मरीज भी ले सकते हैं मज़ा। गाजर मीठी ज़रूर होती है लेकिन इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, यानी इसे खाने से तुरंत ब्लड शुगर का स्तर नहीं बढ़ता। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 16 से 60 के बीच होता है, इसीलिए डायबिटीज़ के मरीज भी इसे बिना डर के खा सकते हैं। दूध करता है हड्डियों को मजबूत। गाजर के हलवे को दूध में पकाया जाता है। दूध कैल्शियम से भरा होता है जो शरीर की मूवमेंट और आसान बनाता है। हलवे में दूध को शामिल करने से इसमें कैल्शियम और प्रोटीन भी जुड़ जाता है। दूध विटामिन डी का भी उच्च स्रोत है, जिसकी कमी से बोन डेंसिटी कम होती है और ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर का खतरा बढ़ता है। इसके अलावा दूध में प्रोटीन और ओमेगा थ्री भी होता है जो दिल की बीमारी और डायबिटीज़ से जूझ रहे लोगों के लिए फ़ायदेमंद होता है। आप तो जानते ही हैं कि घुटना में दर्द, जोड़ों में दर्द जब होता है तो डॉक्टर कैल्शियम लिखते हैं, तो आपको अच्छा खासा इसमें जो है कैल्शियम मिलने वाला है। घी भी शरीर के लिए फ़ायदेमंद है। गाजर के हलवे में घी भी डाला जाता है, जिसका सेवन सर्दियों में ज़रूर करना चाहिए। घी विटामिन, एंटीऑक्सीडेंट और हेल्दी फैट्स का उच्च स्रोत है जो कैंसर, अर्थराइटिस और यहाँ तक कि कैटरेक्ट के खतरे को कम करता है। गाजर का हलवा खाने के फ़ायदे और भी हैं। स्वस्थ आँखों के लिए फ़ायदेमंद गाजर का हलवा। गाजर का हलवा हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर स्वास्थ्य की नज़र से देखा जाए तो गाजर का हलवा में विटामिन बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है और विटामिन आँखों के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं।
पाचन क्रिया को ठीक करता है गाजर का हलवा। गाजर का हलवा हमारे शरीर के पाचन क्रिया को ठीक रखने में हमारी हेल्प करता है और गाजर का हलवा के अंदर मौजूद फाइबर मल त्याग करने में भी सहायक होता है। यह हमारे आमाशय रस को भी उत्तेजित करता है, इसीलिए हमें गाजर का हलवा यूज ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि यह हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। मौखिक यानी स्वास्थ्य में सुधार लाती है गाजर का हलवा। यह हमारे मुंह के अंदर लार को बढ़ाने में भी सहायक होता है और इसका कार्य मुंह में विषाणु के विकास को भी रोकता है, जो कि कैविटी और अन्य मुंह की समस्या को दूर करने में हमारी हेल्प करता है। इसीलिए दांतों को स्वस्थ रखने के लिए हम गाजर का हलवा यूज कर सकते हैं। माइग्रेन के दर्द से दिलाए राहत गाजर। आमतौर पर तनाव की वजह से माइग्रेन की समस्या हो जाती है। माइग्रेन से राहत दिलाने में गाजर का घरेलू उपाय बहुत लाभकारी सिद्ध होता है। खांसी करे कम। अगर मौसम के बदलाव के कारण खांसी से परेशान है और कम होने का नाम नहीं ले रहा है तो गाजर से इसका इलाज किया जा सकता है। गाजर के 40 से 60 मिली रस में चीनी तथा काला मिर्च के चूर्ण को डालकर सेवन करने से कफ निकलने लगता है, जिससे जिससे कफ संबंधी समस्या से राहत मिलती है।